बता दें, Maharashtra में सत्ता परिवर्तन के बाद आए दिन कुछ ना कुछ नया देखने को मिल रहा है। किसी न किसी वजह से हमेशा शिंदे सरकार पर शिवसेना उद्धव ठाकरे व विपक्ष हमेशा आड़े हाथों लिए रहते हैं। इस बीच Maharashtra में एक नया विवाद को हवा मिल गई है, जिससे Maharashtra की राजनीति गरमाई हुई है। दरअसल राहुल गांधी के द्वारा सावरकर पर दिए गए बयान को लेकर Maharashtra में भूचाल आया हुआ है। वहीं शिवसेना सांसद संजय राउत ने कहा है कि हमने साफ कर दिया है कि वीर सावरकर को लेकर राहुल गांधी के बयान से शिवसेना सहमत नहीं है। शिवसेना सावरकर के बारे में गलत बयान स्वीकार नहीं करती, शिवसेना इसे बर्दाश्त नहीं करेगी। उन्होंने कहा है कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को देश भर में अच्छा रिस्पांस मिल रहा था, सबसे ज्यादा प्रतिक्रिया Maharashtra से मिली। हालांकि राउत ने यह भी कहा कि इस यात्रा में वीर सावरकर का मुद्दा उठाने की क्या जरूरत थी। संजय राउत ने कहा है कि इस मुद्दे को उठाने से न केवल शिवसेना हैरान है बल्कि Maharashtra में कांग्रेस के नेता भी हैरान हैं। राउत ने बड़ा बयान दिया है कि इससे महाविकास आघाड़ी में फूट पड़ सकती है। संजय राउत ने आगे कहा कि ऐतिहासिक काल में क्या हुआ और क्या नहीं हुआ, इसके बजाय एक नया इतिहास रचा जाना चाहिए। राउत ने कहा कि राहुल गांधी को इस पर ध्यान देना चाहिए। हमारी मांग है कि वीर सावरकर को भारत रत्न दिया जाए, हम लगातार यह मांग कर रहे हैं। उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि पता नहीं बीजेपी में जो नए सावरकर भक्त पैदा हुए हैं वे सावरकर को भारत रत्न देने की मांग क्यों नहीं उठाते। वहीं संजय राउत ने आगे कहा कि शिवसेना प्रमुख बाला साहेब ठाकरे ने हमेशा सावरकर के विचारों का समर्थन किया है। राउत ने यह भी कहा है कि ऐसा करना जारी रखेंगे। राउत ने कहा कि Maharashtra में आना और सावरकर को बदनाम करना ना तो Maharashtra को मंजूर है और ना ही शिवसेना को। राउत ने इस दौरान कहा कि Maharashtra में कांग्रेस के नेता भी राहुल गांधी के बयान का समर्थन नहीं करेंगे। इस बीच संजय राउत ने कहा कि महंगाई, बेरोजगारी, महिलाओं पर अत्याचार बढ़ रहा है। इस मुद्दे पर भारत जोड़ो यात्रा जारी है, उसे अच्छा समर्थन भी मिल रहा है। राउत ने इस दौरान ये भी कहा कि सावरकर का मुद्दा उठाने की जरूरत नहीं है। इस मौके पर संजय राउत ने बड़ा बयान देते हुए कहा कि महाविकास आघाड़ी में फूट पड़ सकती है, क्योंकि हम सावरकर को अपनी आस्था का स्थान मानते हैं। इस बीच हम पिछले कई सालों से सावरकर को भारत रत्न दिए जाने की मांग कर रहे हैं। राउत ने सवाल किया कि केंद्र में बीजेपी की सरकार है, ये लोग सावरकर को भारत रत्न क्यों नहीं देते। राउत ने यह भी कहा कि उनका प्यार झूठा है या सिर्फ दिखावा है।